दोस्तो इस्टार प्लेस पर प्रसारित हो रहा टीवी शो अनुकमा लंबे समय से ही दर्शकों के दिलों पर राज कर रहा है जिसमें अनुकमा की जिस तरह की कहानी पर उतारी जा रही है वो दर्शकों को इस कैरेक्टर से काफ़ी जादा केनेक्ट कर चुकी है जिसकी वज़ जिसमें पांच कलाकार तो ऐसे भी हैं जो कि वर्तमान में इस शो में अलग ही चारचान लगा रहे हैं और इसी वज़े से आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको अनुपमा शो में चारचान लगाने वाले उनहीं सितारों से रूबरू कराने वाले हैं तो चलिए देर ना कर विडियो शुरू करते हैं और रूबरू होते हूं उन्हीं सितारों से जिन सितारों की वज़े से अनुपमा में चार्चवान लग रहे हैं उनमें सबसे पहला नाम शुमार है अभिनेता गौरफ खन्ना का जो कि इस शो में अनुच कपाडिया के रूप में नजर आते हैं और जैसा की सभी जानते हैं अनुच कपाडिया की एंट्री से ही इस शो में काफ़ी जादा एकसाइटमेंट आ गई थी और जहां अनुपमा की जिन्दगी में जिस तरहा अनुषकापाडियानी लहर लेकर आये और नई खुश्या लेकर आये थे उसने इस अशो को दर्शकों को देखने पर मजबूर कर दिया था जिसमें अपने डैशिंग लुक, क्यूट एक्स्प्रेशन्स और दमदार आक्टि से तो गौरफ खना एक नई जान फूग गए और इसी वज़े से इनका नाम इस लिस्ट में शुमार है इस लिस्ट में एक नाम शामिल है अभिनीत्रियानीरी वजानी का जो कि शो में अनुषकापाडिया की बहन मालविका की भूमी का निभाती है जिनका किरदार शो में सिर्फ इनकी बहन का ही नहीं बलकि वनराज के बिजनिस पार्टनर का भी है जिसके वज़े से शो में दोनों ही रूप में ये काफी जादा दिल्चस्प अंदाज में नजर आती है जिसे अनेरी वज़ानी बड़ी शिद्दत और मेहनत के साथ परदे पर पेश करने की कोशिश करती है और इसी वज़े से इनके दमदार अभिने की वज़े से ही इनकात किरदार दशकों के बेच खूपसम किया जा रहा है जिसकी वज़े से ये भी आज दश्रकों की फेवरेट होती जा रही है अनुपमा शो में चार्चान लगाने वाली अभिनेत्रियों में भला रुपाली गांगुली कैसे पीछे रह सकती है जो कि शो में अनुपमा के किरदार में देखी जाती है जिनके इर्धगेर्ध ही इस शो की कहानी का पूरा ताना बाना बुना जाता है और इसी वज़े से शो में सबसे ज़्याद़ा अपीरियन्स इनहीं की होती है जिसमें रुपाली गांगुली अपने सालों के एक्सपीरियंस और वर्साटिलिटी की वज़े से ही एक नई जान डाल देती है और इसी वज़े से इनके अंदाज को देखने के लिए दर्शक इस शो के एक भी एपिसोड को मिस्ट नहीं करते जिसकी बदौलत ही ये शो लंबे समय से टी आर पी में नमबर वन पर ठीका हुआ है नमबर फूर मदालसा शर्मा शो में चारचान लगाने वाले सितारों में भला मदालसा शर्मा का नाम कैसे पीछी रह सकता है जो कि यूँ तो इस शो में काव्या गांधी के किरदार में देखी जाती है जिनका किरदार शो में काफी नेगितिव है पर इसके बावजूद जिस तरह काव्या के किरदार में ये काफी जादा फणी अंदाज और साजिशे रस्ती नजर आती है वो दर्शकों को काफी जा और क्यूटनेस तो चार चान लगा देती है और इसी वज़े से इनका नाम इस लिस्ट में शुमार है नमबर फाइव निधी शाह शो में चार चान लगाने वाली अभिनेत्रियों में आखरी नाम शुमार है निधी शाह का जो कि शो में अनुपमा की बहु किंजल की भूमिका में नजर आती है जिनका करदार शो में सपोर्टिंग है पर इसके बावजूद उनके करदार की हर एक खास्यत दर्शकों को काफी ज्यादा इंप्रेस कर जाती है जिसमें इनकी दमदार अक्टिंग और जबरदस्त एक्स्प्रेशन्स के साथ-साथ खुबफसूर्ती तो द जिवाना ही बना देती है और इसलिए ये सलिस्ट में आख्री नंबर पर शुमार होती है तो दोस्तों इन सितारों के अलावा शो में आपके हिसाब से कौन-कौन से सितारे चार-चान लगा रहे हैं आप हमें अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरू बताएं स साथ ही टीवी जगत से जुड़ी ऐसी ही तवाम खबरों को जानने के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले